हेलो बच्चा लोग, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं hindi रिवीजन सीरीज, जिसमें मैं पढ़ाऊंगा आपको जो Class 12 का जो physics है वो मेरा पूरा physics जो है मैं आपको hindi में पढ़ाने की कोशिश करूंगा। एक्चुअली क्या होता है कि जो हम टीचर्स होते हैं वो हायर physics करते हैं तो इंग्लिश में होता है, तो hindi में थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है, तो थोड़ा कहीं न कहीं मैं इंग्लिश के वर्ड भी यूज़ कर सकता हूँ, बट जनरली मैं लगभग जो टॉपिक्स हैं वो hindi में पढ़ाऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर फर्स्ट से। तो आज से हम स्टार्ट करेंगे अपना रिवीजन सीरीज, इसका चैप्टर फर्स्ट का ये जो लेक्चर है इसमें कहीं भी आपको डाउट आता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। देखिए, सबसे पहला आपका टॉपिक है चैप्टर फर्स्ट के अंदर विद्युत आवेश। देखो विद्युत आवेश क्या होता है, वस्तु का एक वह गुण है जिसके कारण वह विद्युत में प्रभाव अनुभव करता है। इसका मतलब आपको के आवेश ऐसा मान सकते हो कि जैसे आप उस आवेश को कहीं रखेंगे तो वो किसी दूसरी वस्तुओं पर जो है अपना प्रभाव डालेगा या खुद अनुभव करेगा। इसमें वो आपका जो है आकर्षण या प्रतिकर्षण का जो है अट्रैक्शन या रिपल्सन जो है वो फील करता है, अनुभव करता है, उस प्रॉपर्टी को ही विद्युत आवेश बोलते हैं। ठीक है, विद्युत आवेश एक क्या है, प्रॉपर्टी है, एक गुण है वस्तु का। आवेश दो प्रकार के होते हैं, एक धनावेश एक ऋणावेश। जैसे आपने देखा होगा धनावेश में प्रोटॉन होता है और ऋणावेश में हम इलेक्ट्रॉन पढ़ते ही हैं। तो होता क्या है, धनावेश ऋणावेश कैसे बनते हैं? देखिए जनरली एक कोई भी वस्तु होती है वो अनावेशित होती है। अनावेशित मतलब उसके ऊपर जो है आवेश का वैल्यू कितना होता है, मान लेते हैं शून्य होता है। अब होता क्या है कि जब भी आप किसी वस्तु से इलेक्ट्रॉन ले लेते हो, इलेक्ट्रॉन कम कर देते हो, तो वो बन जाता है धनावेशित वस्तु, और जब आप उसको इलेक्ट्रॉन दे देते हो तो वो बन जाती है ऋणावेशित वस्तु। ना इसके मात्रक देखिएगा, मात्रक में हम बात करते हैं अगर फाइंड करना है चार्ज का या आवेश का मात्रक, तो हमने करंट का डेफिनेशन यूज़ किया है, क्योंकि करंट का हमें पता है कि कितना होता है एम्पियर, तो I is equal to Q upon T होता है, Q is equal to I T। Current का एम्पियर और टाइम का सेकंड। देखिए एम्पियर इंटू सेकंड बोल सकते हो आप कूलाम को, या फिर कूलाम इसका जो है ऐसा यूनिट बोला जाता है डायरेक्ट। ठीक है, सीजीएस पद्धति में इसका जो यूनिट है वो है स्टेट कूलाम। तो देखो यार, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा विद्युत आवेशों के मूलभूत गुण। तो मूलभूत गुण में सबसे पहला है आवेश संरक्षण। आवेश संरक्षण से मतलब है कि आवेश हमारा हमेशा ही संरक्षण संरक्षित रहेगा। इसका मतलब आवेश को ना तो हम बना सकते हैं ना ही हम इसको ख़त्म कर सकते हैं, एक तरीके का से इसका बेसिक मतलब यही है कि कंजर्वेशन का मतलब क्या हुआ कि वो हमेशा ही कंजर्व रहेगा, कि आप उसको ना बना सकते हो ना फॉर्म। जैसे आपने किसी वस्तु को चार्ज दिया या फिर आपके अंदर चार्ज आ गया, तो ऐसा नहीं है कि वो चार्ज फॉर्म हुआ है कहीं से, वो किसी दूसरी वस्तु से आपके पास में जो है स्थानांतरित हुआ है, ट्रांसफ़र हुआ है एक तरीके से कह सकते हैं। तो ये हमेशा ही कंजर्व रहेगा। नेक्स्ट है आवेश की योज्यता, कि आवेश को जो है आप जैसे टोटल चार्ज फाइंड करना है तो आवेश को जोड़ सकते हो। आवेश एक क्या है, योज्यता का गुण रखता है कि आप दो आवेशों को जोड़ सकते हो, घटा सकते हो, ये सब चीज़ें। नेक्स्ट है आपका आवेशों का क्वांटीकरण। क्वांटीकरण से मतलब है कि जैसे आवेश जो होता है वो क्वांटाइजेशन के फॉलो करता है। क्वांटाइजेशन मतलब एक छोटा यूनिट होता है जिसको हम बोलते हैं ई। ठीक है, सबसे छोटा यूनिट ई होता है जो एक इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है, एक पॉइंट छः गुना दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम।
तो हमेशा ही आवेश जो है क्वांटाइजेशन मतलब इसके मल्टीपल में रहेगा, जैसे एन टाइम्स ई, ठीक है, प्लस माइनस एन टाइम्स ई। तो ऐसा नहीं होगा कि दो पॉइंट पाँच ई, तीन पॉइंट पाँच ई, ऐसे दशमलव में जो है हम कहें कि दो पॉइंट पाँच, थ्री पॉइंट पाँच ई, ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। सिर्फ एन जो है यहाँ पे क्या है, जो है वन टू थ्री को ही फॉलो करेगा। ऐसे जो है one E two E three यही पॉसिबल होते हैं। ये क्वांटाइजेशन है, एक पैकेट्स के रूप में जो है आवेश जो है जो है ट्रांसफ़र होता है या फिर किसी वस्तु में आ जाता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो कूलाम का नियम है। कूलाम ने क्या बताया कि कूलाम ने बताया कि सबसे पहले आपको जो फोर्स है वो प्रोपोर्शनल है चार्ज के गुणनफल के। फिर बताया कि जो फोर्स है वो वन अपॉन आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है या कहें कि समानुपाती है। तो इन दोनों को जब हमने कंक्लूड किया तो आया कि फोर्स जो है वो आपका बल जो है कूलाम के अनुसार जो विद्युत बल है वो उन दोनों के चार्ज के गुणनफल डिवाइड बाई आर स्क्वायर के समानुपाती है। ना जो आपका एफ है वो है यहाँ पे इस समानुपाती को निशान को हटाते हैं तो एक इक्वल का साइन आ जाता है, जहाँ पे <clears throat> एक कांस्टेंट भी आता है के, इस कांस्टेंट का वैल्यू है नौ गुना दस की घात नौ और इसको वैल्यू लिखना है तो ये होता है one upon four pi epsilon naught. Short में बता दिया मैंने आपको, जहाँ पे एप्सिलॉन नोट का value I think eight point eight five into ten to the power minus twelve होता है। यहाँ से आप उसकी वीमा वगैरह भी यहाँ से इस फॉर्मूला में रख के फाइंड कर सकते हैं कि एफ का न्यूटन होता है और वहाँ से इस सब के वैल्यू आ जाएगी। नेक्स्ट है जैसे <clears throat> coulomb के नियम की परिभाषा या फिर कहें कि एक कूलाम की परिभाषा क्या होगी, तो यहाँ पे जो है एक कूलाम की परिभाषा से क्या मतलब, जैसे फोर्स का फॉर्मूला तो ये हुआ, ठीक है। अब देखो एक कूलाम मतलब कि हम बोलेंगे कि जब आपका फोर्स जो है एक न्यूटन हो और के का वैल्यू आपको पता है, और हम कहें कि आर स्क्वायर, जब हम कहें कि आर स्क्वायर मतलब जो डिस्टेंस है दो आवेशों के बीच का डिस्टेंस है वो वन मीटर हो, उन पे लगने वाला बल एक न्यूटन हो, तब आपके जो चार्ज होंगे वो एक कूलाम कहलाएंगे, ठीक है। दोनों जो आवेश होंगे उनका जो जो परिमाण होगा वो एक कूलाम होगा। <clears throat> Next है हमारा कूलाम नियम का सदिश रूप। <clears throat> तो देखिएगा कूलाम नियम के सदिश रूप का मतलब देखिए कि बेसिकली ये कहना चाह रहे हैं कि इसका वेक्टर फॉर्म क्या होगा। देखिए जो ये तो अदिश रूप है K Q one Q two divide by R square. अब इसका सदिश रूप का मतलब है कि जैसे दो चार्ज हैं क्यू वन और क्यू टू, तो याद रखिएगा कि जो कूलाम का बल होता है, जो विद्युत बल होता है, वो हमेशा ही इन दोनों चार्ज की या आवेशों को जोड़ने वाली लाइन के ऊपर ही होगा। जैसे मान लेते हैं या तो इधर होगा या फिर इधर होगा, वो शो करेगा इनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, प्लस है कि माइनस है, धनावेश है ऋणावेश है, इसके ऊपर कि वो प्रतिकर्षण बल होगा या आकर्षण बल होगा, वो इस पर डिपेंड करेगा, बट होगा इसी लाइन के ऊपर। तो होगा क्या कि अगर इसी लाइन पे होगा तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे आर कैप डायरेक्शन में होगा, जिसको हम अगर वेक्टर फॉर्म में लिखें दोबारा से तो K Q one Q two, यहाँ पे आर वेक्टर लिख देता हूँ और ये आर स्क्वायर, जब भी देखिए आर कैप क्या होता है, R vector divide by R का मॉडुलस, जिसका मतलब होता है आर का एक परिमाण कह सकते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा आर क्यूब. तो ये हो गया एक सदिश रूप में जो है कूलाम बल का जो है फॉर्मूला, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अध्यारोपण का सिद्धांत।
देखिए जैसे मान लेते हैं यहाँ पे कई सारे चार्जेस हैं K one, Q two, Q three, तो होगा क्या कि इस पॉइंट पे अगर मेरे को फोर्स फाइंड करना है, विद्युत क्षेत्र फाइंड करना है, विद्युत बल फाइंड करना है, तो सीधा सा है कि कूलाम बल जो है आपका जो है बल, वो अध्यारोपण का सिद्धांत को फॉलो करता है। इसका मतलब यह है कि जो आपका जो कुल बल है, कुल बल है वो होगा सभी का, पर्टिकुलरली अगर अलग-अलग सभी अलग-अलग जो बल होंगे उनको योग कर देंगे बेसिकली। तो मान लेते हैं जो आपका एफ नेट है यहाँ पे वो कितना होगा, F one plus F two, मान लेते हैं फर्स्ट चार्ज के कारण, सेकंड चार्ज के कारण, एफ थ्री चार्ज के कारण, इसी को क्या बोलते हैं, जितने भी चार्ज हैं उन सबको हमने ऐड कर दिया, सबके द्वारा लगने वाले बल को एक अलग से ऐड कर दिया, वो आपका नेट फोर्स देगा या कहेंगे कुल बल देगा, उसी को बोलते हैं अध्यारोपण का सिद्धांत, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड है आपका <clears throat> विद्युत क्षेत्र। देखिए विद्युत क्षेत्र क्या होता है, किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें उसके द्वारा एक प्रतिकर्षण या आकर्षण का जो है वो अनुभव करता है वो आवेश, तो उसे ही बोलते हैं विद्युत आवेश, ठीक है। तो विद्युत आवेश क्या करता है, मतलब किसी दूसरे आवेश को या तो प्रतिकर्षित करेगा या आकर्षित करेगा, तो उसी प्रभाव को जो है हम बोलते हैं विद्युत क्षेत्र बोलते हैं। इसका फॉर्मूला क्या है कि जैसे हम बात करें विद्युत क्षेत्र का फॉर्मूला एफ अपॉन क्यू, ठीक है, ये स्ट्रेंथ जो है विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है उसको फाइंड करने का विद्युत बल डिवाइड बाय उसका जो है विद्युत आवेश, ठीक है, वही क्या होता है विद्युत क्षेत्र होता है, उसकी तीव्रता होती है। इसको फाइंड करना है, आगे देखेंगे। एसआई यूनिट में इसका जो यूनिट होता है वो न्यूटन अपॉन कूलाम होता है, क्योंकि एफ का जो होता है न्यूटन होता है और क्यू का कितना होता है कूलाम होता है, तो न्यूटन पर कूलाम या फिर वोल्ट अपॉन मीटर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं विद्युत आवेश की कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। देखिए हमें पता है कि विद्युत आवेशों के बीच में जो बल होता है वो कितना होता है कि क्यू, हम परीक्षण आवेश पे बात कर रहे हैं तो जो फोर्स है वो हम मान लेते हैं K Q one Q two upon R square. तो यहाँ पे प्रेक्षण आवेश क्यू नोट ले लिया मैंने, लेकिन जब आप प्रेक्षण आवेश के ऊपर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता फाइंड करोगे किसी बिंदु आवेश क्यू के कारण, ठीक है, तो हम कितना हो जाएगा, यहाँ एफ का वैल्यू पुट करेंगे और क्यू नोट से क्यू नोट कैंसिल हो जाएगा बेसिकली, तो ये आ जाएगा K Q divide by R square. तो ये आपके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है बिंदु आवेश के कारण। और वेक्टर फॉर्म में अगर बात करें तो ये होता है K Q divide by R square into R cap, क्योंकि मैंने बताया कि ये लाइन ज्वाइनिंग के ऊपर होता है, ठीक है। नाउ अगर हम कहें कि इसका ग्राफ बनाएं तो ई और वन अपॉन आर स्क्वायर के बीच में ग्राफ बनेगा स्ट्रेट लाइन, देख लीजिए वन अपॉन आर स्क्वायर एक कांस्टेंट है। अगर ई और आर की बात करें तो वन अपॉन आर स्क्वायर का ग्राफ पैराबोला होता है, तो यहाँ पे ऐसा ग्राफ बना है, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा विद्युत क्षेत्र रेखाएं। देखिए क्या होती हैं, ऐसी रेखा जिनकी स्पर्श रेखा जो है विद्युत क्षेत्र की दिशा प्रदर्शित करती है। इसका मतलब आप मान सकते हैं कि जो ये ये जो है ये वाली लाइन हम मान रहे हैं कि ये क्या है, विद्युत क्षेत्र रेखा है। विद्युत क्षेत्र रेखा वो होती है जो आपका उसकी ऊपर कहीं भी अगर हम स्पर्श रेखा ला लेंगे तो वो आपका क्या शो करेंगी, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो है या फिर कहें कि विद्युत क्षेत्र की दिशा प्रदर्शित करती हैं, वही होती हैं विद्युत क्षेत्र रेखाएं, ठीक है। इसका डेफिनेशन हो गया।
नेक्स्ट देखते हैं इनके गुण देखिएगा। जैसे गुण में क्या है, जैसे एकल आवेश, जैसे मान लेते हैं धनावेश, तो धनावेश के कारण जो हमारा विद्युत क्षेत्र है वो कुछ ऐसा होगा बाहर की तरफ, हम कह सकते हैं कि रिपल्सिव फोर्स शो करता है, और ऋणावेश के द्वारा जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं हैं वो उसके अंदर आ रही होती हैं, ठीक है। तो ये विद्युत क्षेत्र जो है ऋणावेश के लिए शो किया गया है और पहले वाला जो है वो धनावेश के लिए शो किया गया है। नेक्स्ट है हमारा धनावेश से ऋणावेश तक। देखिए इसका मतलब क्या हुआ कि जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं होती है वो धनावेश से प्रारंभ होती हैं, ऋणावेश पे खत्म होती हैं। तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, ये डायग्राम से आप समझ सकते हैं, यहाँ पे देखिए प्रारंभ हो रही हैं और ऋणावेश पे खत्म हो रही हैं आके, ठीक है। नेक्स्ट है दो रेखाएं कभी नहीं काटती, इसका मतलब जैसे मान लेते हैं ये दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ हैं, अगर ये दोनों काटेंगी तो हमने बताया पहली गुण में कि अगर इसका जो स्ट्रेट लाइन होता है वो क्या शो करेगा, इसका मतलब हम कहें कि स्पर्श रेखा जो होती है ना, इस विद्युत क्षेत्र की जो स्पर्श रेखा होती है वो आपका क्या शो करती है, विद्युत क्षेत्र शो करती है। तो अगर उस पॉइंट के ऊपर दो कहें कि दो रेखाएँ काट रही हैं, इसका मतलब उस पॉइंट के ऊपर दो स्पर्श रेखाएँ होंगी अलग-अलग रेखाओं की। अब दोनों स्पर्श रेखाएँ अलग-अलग विद्युत क्षेत्र की दिशा शो करेंगी, ऐसा नहीं होता, एक पॉइंट के ऊपर एक ही विद्युत क्षेत्र की दिशा होती है, इसलिए कभी भी दो रेखाएँ नहीं काटती हैं, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है विद्युत द्विध्रुव क्या होता है, इलेक्ट्रिक डायपोल देखिएगा। तो देखिए तो देखिए अगला टॉपिक है हमारा, तो देखिए अगला टॉपिक है हमारा विद्युत द्विध्रुव, इलेक्ट्रिक डायपोल जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में। दो समान, ये होता क्या देखिए, दो समान परिमाण व विपरीत आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी, मान लेते हैं दो आवेश हैं क्यू और क्यू, इसने बोला दो समान परिमाण मतलब उनका परिमाण सेम होना चाहिए, विपरीत आवेश मतलब एक पॉजिटिव होगा एक नेगेटिव होगा, धनावेश ऋणावेश, इन दोनों के बीच में कुछ दूरी होगी, मान लेते हैं टू एल है। इस इस एक व्यवस्था को जो है हम बोलते हैं विद्युत द्विध्रुव, ठीक है। दो समान परिमाण विपरीत आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी पर, इसको बोलते हैं विद्युत द्विध्रुव। विद्युत ध्रुव आघूर्ण क्या होता है कि एक आवेश इंटू उन दोनों के बीच की दूरी, तो मान लेते हैं यहाँ पे टू एल है तो क्यू इंटू टू एल, ये क्या हो गया विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है द्विध्रुव आघूर्ण के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, काफ़ी बार पूछे जाने वाला सवाल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है ये टॉपिक है हमारा। तो देखिएगा इसको कैसे फाइंड करेंगे हम। सबसे पहले अक्षीय बिंदु पर अगर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता फाइंड करें तो मान लेते हैं हमारे पास दो आवेश हैं, प्लस क्यू माइनस क्यू। अब हम फाइंड कर रहे हैं पी पॉइंट के ऊपर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। देखिए सबसे पहला आपको बताया मैंने कि किसी पॉइंट के कारण मान लेते हैं उसका जो विद्युत क्षेत्र होता है वो कितना था, K Q divide by R square, तो वहीं हम यहाँ पे फॉलो करेंगे, ठीक है। एक्चुअली इन दोनों का जो डायरेक्शन है वो एक आर कैप के अंदर ही होगा, तो हम इन दोनों को प्लस माइनस कर सकते हैं। तो मान लेते हैं ई माइनस क्यू के कारण जो है आपका यहाँ पी पॉइंट के ऊपर जो विद्युत क्षेत्र होगा वो मान लेते हैं K Q divide by R square.
अब देखिए आर स्क्वायर नहीं है, यहाँ पे डिस्टेंस कितना है, यहाँ पे डिस्टेंस इसको आर वन मान लेता हूँ मैं, तो डिस्टेंस हो जाएगा K Q divide by R one का वैल्यू कितना है, आर प्लस एल। ये देखिए यहाँ तक एल है, यहाँ तक एल है, तो ये आर प्लस कितना हो गया, एल हो गया, तो यहाँ पे आर प्लस एल स्क्वायर हो गया, सिंपल। अब मैं ई प्लस क्यू के कारण फाइंड कर रहा हूँ तो कितना हो जाएगा, K Q divide by R two square बोल देता हूँ। इसका डिस्टेंस देखिए यहाँ से यहाँ तक आर है, तो इस चार्ज से इस तक कितना होगा, माइनस एल कर देंगे, तो ये हो गया आर माइनस एल। ये डायग्राम से आप देख सकते हैं, इतना हो गया। तो ये काफ़ी ईजी था। देखिए अब इसको हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे ना, काफ़ी ईजी है। कैसे ऐड करेंगे देखिए, ई का वैल्यू इतना था और दोनों चार्ज के कारण मैंने फाइंड किया। अब देखिए एक चीज़ समझिएगा कि ज़्यादा विद्युत क्षेत्र किसका होगा, प्लस क्यू का या माइनस क्यू का, तो नीचे वन अपॉन आर स्क्वायर है, जितना डिस्टेंस कम होगा उसका ज़्यादा होगा। तो इसका मतलब जो हमारा नेट Electric field आएगा, कुल Electric field, वो plus Q minus minus Q वाला होगा। माइनस क्यू होगा क्योंकि उसका डायरेक्शन अलग है, माइनस क्यू वाला अपनी तरफ Electric field शो करेगा, प्लस क्यू वाले का डायरेक्शन बाहर की तरफ है, तो दोनों घट जाएंगे, अपोजिट हैं एक दूसरे के, तो घटा देते हैं। ये छोटा था ये बड़ा था, इसलिए बड़े में से हमने क्या कर दिया, छोटा घटा दिया, ठीक है। तो चलिए इसका जो है दोबारा लिख लेते हैं। ई नेट यहाँ पे कितना हो जाएगा, E plus Q, plus Q देखिए कितना दिया हुआ है, K Q divide by R minus L square minus K Q divide by R plus L square, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब देखिए ज़्यादा कुछ नहीं करना इसमें, समझिए इस चीज़ों को। के क्यू को कॉमन ले लेते हैं और अंदर देखिए क्या बच गया, one upon R minus L square minus one upon R plus L square. इसका एलसीएम ले लेते हैं तो ये आ जाएगा के क्यू आपका आर प्लस एल स्क्वायर ऊपर आएगा, माइनस आर प्लस आर यहाँ पे प्लस एल स्क्वायर हो गया, minus R minus L square हो गया, डिवाइड बाय ये देखिए आपका R minus L into R plus L का होल स्क्वायर मैं बोल देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि दोनों का ही स्क्वायर था। ऊपर वाले में देखिएगा आर स्क्वायर एल स्क्वायर दोनों जो है कैंसिल हो जाएंगे, ऊपर क्या बचेगा four R L and K Q तो पहले से ही था, डिवाइड बाय यहाँ पे बचेगा R square minus L square square. I think यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब देखिए आगे देखिए क्या करते हैं हम, हमें पता है कि द्विध्रुव आघूर्ण पी कितना था, चार्ज इंटू उन दोनों के बीच की दूरी हमने मानी थी टू एल। तो यहाँ पे देखिएगा हमें क्यू इंटू टू एल मिल रहा है, तो हम क्या करेंगे के, और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं आर को मैं बाहर ले लेता हूँ एक बार के लिए, फिर टू को भी मैं बाहर ले लेता हूँ, यहाँ पे क्या बचेगा क्यू इंटू टू एल, ऐसा लिख सकता हूँ। देखिएगा समझ में आ गया। अब एक चीज़ बताइए मेरे को कि मैंने बोला अल्प दूरी होती है, इसका मतलब हम जिस दूरी पे फाइंड कर रहे हैं विद्युत क्षेत्र वो बहुत ज़्यादा है उसके रेस्पेक्ट में, तो हम कह सकते हैं आर स्क्वायर बहुत बहुत ज़्यादा है एल स्क्वायर के रेस्पेक्ट में, तो हम जो है इसको नेगलेक्ट कर देते हैं एल स्क्वायर को, इसको क्या बोल देते हैं जीरो के अनुपात, मतलब एल स्क्वायर को, एल स्क्वायर जो है आर स्क्वायर के अनुपात में बहुत छोटा है, तो इसको नेगलेक्ट कर दिया, तो ये आ गया आर स्क्वायर का स्क्वायर मतलब आर स्क्वायर की पावर फोर हो गया। देखिए अगले स्टेप में सॉल्व करते हैं इसको, तो ये हो गया के, एक आर से आर कैंसिल हो गया, तो नीचे बचा आर क्यूब इंटू टू हमारा पहले से था, क्यू इंटू टू एल को हमने पी बोला, तो हमारा फॉर्मूला आ गया two K P divide by R cube. ये हमारा Electric field जो है आया है अक्षीय बिंदु के ऊपर जो है Electric field, आर कैप में डायरेक्शन आएगा इसका, मैंने पहले बता दिया था। तो ये हो गया आपका अक्षीय जो है विद्युत क्षेत्र, ठीक है।